टेक्नोलॉजी का विस्तार हमें यहाँ तक ले आया है कि हम अपना हर एक काम डिजिटल रूप से ही करते हैं, परंतु एक बात जानने वाली यह है कि भारत में आज तक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कोई भी रोक नहीं थी। हाल ही में ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पर थोड़े प्रतिबंध की ज़रूरत महसूस की गई है, जिसके बाद सरकार ने इससे जुड़े नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं। जानकारी के लिए आपको बता दें कि आज केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री रविशंकर प्रसाद द्वारा गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सूचना दी गई है कि भारत में सोशल मीडिया को आज़ादी तो है, पर इस पर होने वाली कई गलतियों के लिए कानून की आवश्यकता है। कॉन्फ्रेंस में बताया गया है कि अगर कोई आपत्तिजनक कंटेंट पर शिकायत दर्ज होती है तो उसे हटाया जाएगा और साथ में सेल्फ रेगुलेशन का भी पालन करना होगा। हम आपको बता दें कि भारत में व्हाट्सएप के तिरपन करोड़, फेसबुक के चालीस करोड़ और ट्विटर के लगभग एक करोड़ यूजर्स हैं और इसी संख्या के मद्देनजर सोशल मीडिया के लिए कानून की आवश्यकता थी। सरकार द्वारा साफ कर दिया गया है कि कानूनों को तीन महीने के अंदर अंदर लाया जाएगा। दरअसल सुप्रीम कोर्ट द्वारा सरकार को सोशल मीडिया के लिए गाइडलाइंस बनाने के लिए कहा गया था, जिसके चलते ही सरकार द्वारा नई गाइडलाइंस लाई गई है। जारी इन गाइडलाइंस के अनुसार पहले सरकार द्वारा अधिकारियों की नियुक्ति होगी और चौबीस घंटे के अंदर ही मामला सुलझाना होगा। और इतना ही नहीं, कितनी शिकायतें दर्ज हुई हैं सरकार उसका भी डेटा देगी। सरकार द्वारा उठाए गए इन कदमों से सोशल मीडिया पर फैल रही अफवाहों पर काफ़ी हद तक लगाम लगाई जा सकती है। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर द्वारा बताया गया है कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर तो कानून है, पर सोशल मीडिया पर कोई पाबंदी नहीं थी। बस सेल्फ रेगुलेशन के लिए ही कहा गया था, पर वह संभव नहीं हो पाया। इसी के चलते नई गाइडलाइंस को जारी किया गया है।